हेलो फ्रेंड, तो आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल Sudo Power पे। और ये जो हमारा database सीरीज़ है उसका ये लास्ट एपिसोड है, जिसके अंदर मैं आपको सिखाने वाला हूँ कि database की आप जो एसक्यूएल क्वेरी है उसकी प्रैक्टिस कैसे करोगे, और जो इंटरव्यू में आपको क्या-क्या पूछा जाएगा, बिगिनर को क्या पूछा जाएगा, एडवांस लेवल पे क्या पूछा जाएगा, वो सब मैं आपको इस एपिसोड के अंदर बताने वाला हूँ। तो ये एपिसोड भी आपको पूरा पूरा देखना है, तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड, सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि मतलब बिगिनर के लिए कौन-कौन से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, मतलब जो आज फ्रेशर के लिए अप्लाई कर रहा है। मतलब समझो कि मेरा जो database का ट्यूटोरियल है वो आपने सीखा और फिर आप उसके बाद मतलब जॉब के लिए अप्लाई कर रहे हो, तो आपको मतलब कौन-कौन सी चीज़ें वो पूछ मतलब आपको पूछेंगे। उससे पहले मतलब आपको खाली database के ऊपर तो कोई हायर नहीं करेगा, तो आपको programming भी, programming भी आना चाहिए। तो पाइथन हुआ, javascript हुआ, फिर जो वेबसाइट डिज़ाइन करते हैं उसकी मैंने ट्यूटोरियल बना के रखे, तो वो देख सकते हो, ठीक है। तो, तो मतलब समझो कि आपने बैचलर का कॉलेज कंप्लीट किया है और आप इंटर्नशिप के लिए अप्लाई कर रहे हो, तो आपको कौन-कौन से टाइप के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं बेसिक लेवल पे, बिगिनर लेवल पे, तो वो मैं आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। तो फ्रेंड, मैंने मतलब नेट पे ऐसा कुछ रिसर्च नहीं किया कि कौन से टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो मतलब मैं अगर इंटरव्यू लूँगा तो मैं कौन-कौन से क्वेश्चन पूछूंगा, तो उसकी मैंने यहाँ पे लिस्ट आउट किया हुआ है। तो सबसे पहला क्वेश्चन मैं आपको पूछा पूछूंगा कि database की हम लोग को क्यों ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। तो आपको मतलब शॉर्ट में सिंपल में एक्सप्लेन करना है कि सबसे मतलब जो स्टार्टिंग के सॉफ्टवेयर थे, मतलब नाइनटीन सिक्सटी, नाइनटीन फिफ्टी, उसकी बात कर रहा हूँ मैं, तब हम लोग मतलब डायरेक्ट डिस्क के अंदर हम लोग डेटा स्टोर करते थे। उसके बाद थोड़े कंप्यूटर एडवांस हुए, फिर हम लोग मतलब फाइल के अंदर हम लोग डेटा वगैरह स्टोर करने लग गए। लेकिन उसके बाद फिर हमारा यूज़ बढ़ गया database का, सॉरी हमारा जो डेटा था उसका यूज़ बढ़ गया, ठीक है। हम लोग बहुत सारे डेटा हम लोग टेक्स्ट फाइल के अंदर सेव करने लग गए। फिर वो क्या है, कंपेटेबल नहीं था और मतलब उससे मतलब बहुत टाइम कंज्यूमिंग था, ठीक है। तो इसके लिए हम लोगों ने क्या मतलब जो भी मतलब जिसने भी स्टार्टिंग में database बनाया होगा तो उन्होंने क्या किया, तो ऐसा सॉफ्टवेयर बनाया जिसके अंदर हम लोग जो टेक्स्ट फॉर्मेट में जो डेटा है वो हम लोग इजीली स्टोर, स्टोर कर सके और फैच कर सके। तो इसलिए हम लोग को मतलब database की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। वैसे तो हम लोग फाइल के अंदर भी कुछ भी स्टोर कर सकते हैं, नोटपैड सिंपल ओपन करो, उसके अंदर डेटा स्टोर कर दो, लेकिन उसको हम लोग फिर डिलीट नहीं कर पाएंगे इजीली, फिर फैच नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो इसलिए हम लोग database यूज़ करते हैं। तो मतलब जो इंटरव्यूअर है वो आपको मतलब का, ट्रिकी क्वेश्चन पूछ पूछ के पूछ पूछ के आपको कंफ्यूज कर सकता है, ठीक है। तो आपको मतलब वो फेस करना ही है। तो हो सके तो सा, सादा सिंपल और मतलब आपके माइंड में भी कोई थॉट हो तो वो भी आप एक्सप्लेन कर सकते हो, ठीक है। तो मैं मैं जो आंसर बता रहा हूँ वैसा ही आपको एग्जैक्टली एक्सप्लेन करना है, तो ऐसा कंपलसरी नहीं है, ठीक है। तो इंटरव्यूअर पे भी डिपेंड करता है, वो मतलब अलग अलग इंटरव्यू का अलग अलग मतलब उनका नॉलेज होता है, तो उसके हिसाब से वो अलग अलग आंसर एक्सपेक्ट करते। तो दूसरा क्वेश्चन है व्हाट इज़ एसक्यूएल. तो खाली फुल फॉर्म बता के छोड़ मत देना, स्ट्रक्चर क्वेरी लैंग्वेज। जैसे हम लोग programming जैसे पाइथन हुआ, javascript हुआ, उसका अलग से सिंटेक्स होता है, तो वैसे ही एक सिंपल सा लैंग्वेज है स्ट्रक्चर क्वेरी लैंग्वेज। इसके इसके अंदर क्या हम लोग डायरेक्ट पूरा टेक्स्ट लिखते हैं। टेक्स्ट मतलब select star from data table का नाम, ठीक है। तो मतलब ये क्या है, स्ट्रक्चर होता है एकदम फिक्स, तो उसको हम लोग यूज़ करते हैं तो database के अंदर, तो उसको हम लोग स्ट्रक्चर क्वेरी लैंग्वेज ऐसा बोलते हैं। तो नेक्स्ट है what is primary key, foreign key, unique key और इसका डिफरेंस, वो सब आपको घुमा घुमा के इसके अंदर पूछेंगे। तो ये मैं ऑलरेडी आपको पिछले एपिसोड के अंदर एक्सप्लेन कर चुका हूँ। तो प्राइमरी की मतलब जो यूनिक होता है और उसके अंदर हम लोग मतलब नल भी हम लोग इंसर्ट नहीं कर सकते, और ये खास करके हम लोग रिलेशन के लिए आ, मतलब दो टेबल के रिलेशन के लिए हम लोग यूज़ करते हैं। और और खास करके प्राइमरी की और यूनिक की इसका डिफरेंस आपको पूछा जाएगा। तो यूनिक की के अंदर क्या हम लोग रिलेशंस मतलब वो क्रिएट नहीं कर सकते, ठीक है। तो उसके लिए हम लोग को प्राइमरी की चाहिए ही चाहिए। तो उसी के साथ है फॉरेन की। फॉरेन की मतलब चाइल्ड टेबल के अंदर हम लोग को रिलेशन क्रिएट करना होगा तो फॉरेन की हम लोग को चाहिए। जो पेरेंट टेबल की प्राइमरी की होती वही चाइल्ड के अंदर फॉरेन की बन जाती, ठीक है। तो ऐसे मतलब आपको प्रॉपरली अच्छे से एक्सप्लेन करना है। उसके बाद नेक्स्ट है what is different between left and right join. ये तो आपको मतलब कॉमन है, ये तो आपको कोई भी पूछेगा ही पूछेगा, ठीक है। तो आपको एग्जाम्पल के साथ अच्छे से मतलब जो भी आपके माइंड में एग्जाम्पल होगा, मल्टी लेवल मार्केटिंग का एग्जाम्पल, फिर आ, आ, जो ऑनलाइन शॉपिंग है उसका एग्जाम्पल, ठीक है। तो मतलब अच्छे से मतलब आपको प्रिपेयर करके जाना है। उसके बाद आप देख सकते हो कि नेक्स्ट क्वेश्चन वही है, tell me the real world example for left join, ठीक है। तो हम लोग को खाली लेफ्ट टेबल से डेटा चाहिए, तो उस केस में आ, मतलब उस केस में हम लोग को लेफ्ट ज्वाइन यूज़ करना पड़ता है, ठीक है। तो उसका आपको एक अच्छे से एग्जांपल एक्सप्लेन करना है। तो आप लेफ्ट ज्वाइन वाला मेरा एपिसोड देखोगे तो उसके अंदर मैंने ऑलरेडी आपको अच्छे से एग्जांपल वगैरह सब बताया, तो वो सब आपको माइंड में लेके जाना है। और फिर उसके बाद नेक्स्ट है design database for multi level marketing. मतलब आपको दो तीन टेबल डिज़ाइन करने के लिए बोलेंगे, उनके बीच में रिलेशनशिप क्रिएट करो, ऐसा मतलब वो सब आपको पूछेंगे, ठीक है। तो इसके भी आपको प्रैक्टिस कर लेना है। उसके बाद व्हाट इज़ व्यू, जो हम लोग database के अंदर व्यू बनाते हैं, मल्टीपल टेबल को ज्वाइन करके फिर एक व्यू बन जाता है, ठीक है। तो वो सब भी आपको मतलब पूछेंगे। उसके बाद फिर स्टोर प्रोसीजर, फिर उसका सिंटेक्स वगैरह वो क्यों यूज़ करते हैं वो भी आपको पूछेंगे, ठीक है। तो ये सब एकदम मतलब आप देख सकते हो एकदम मतलब जो मैंने आपको पिछले एपिसोड के अंदर करवाया वही यहाँ पे सब रिपीट हो रहा है। तो सिंपल इससे क्या पता चलता है कि आपको मतलब database का नॉलेज है, आपको अच्छे से उसको मतलब आता है, आपको अच्छे से उसको यूज़ करना आता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें फिर पता चलता है, फिर मतलब इंटरव्यूअर को भी कॉन्फिडेंस आता है कि आपको हायर करने के बाद फिर आप कुछ ना कुछ वैल्यू कंपनी के अंदर दोगे, ठीक है। तो ये सारे बेसिक क्वेश्चन ही आपको पूछे जाएंगे। तो नेक्स्ट अभी हम लोग देखते हैं कि मतलब आप क्वेरी की प्रैक्टिस कैसे करोगे, ठीक है। तो कई कंपनी में पहले तो मतलब आपको प्रैक्टिकली ही पूछा जाएगा, दो टेबल तीन टेबल लेके फिर उसका रिलेशनशिप क्रिएट करो, फिर वो फिर वो आपको कुछ ना कुछ क्वेरी लिखने के लिए बोलेंगे। उसके बाद फिर मॉक इंटरव्यू के अंदर आ, ऐसे जो क्वेश्चन है वो सारे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। तो आपकी जो मतलब आपको जो क्वेरी है उसकी भी आपको अच्छे से प्रैक्टिस करके जाना है, left join, right join, inner join. तो ये जो HackeRank है इसके अंदर काफ़ी अच्छे से एसक्यूएल के एग्जाम्पल है जिसकी आपको अच्छे से प्रैक्टिस करना है। तो मैं आपको दिखा देता हूँ तो मैं आपको दिखा देता हूँ जो मैंने लिंक दिया है वो सिंपल आपको ओपन कर लेना है HackeRank के ऊपर। फिर इसके अंदर सिंपली आपको कर लेना है लॉगिन, गूगल का भी यूज़ कर सकते हो। तो मैं Sudo Power से लॉगिन कर लेता हूँ और इसके अंदर जैसे फर्स्ट क्वेरी है, ठीक है। तो इसके अंदर आप देख सकते हो बहुत सारे क्वेश्चन हैं, इजी, हार्ड, मीडियम लेवल। तो सारे के सारे आपको इसके अंदर वन बाय वन सॉल्व करना है। तो सिंपल ये जो प्रॉब्लम है उसके आगे एक बटन होता है सॉल्व चैलेंज, सॉल्व चैलेंज करके, तो उसके ऊपर आप क्लिक करो। उसके बाद आपको कुछ इस तरीके से जो क्वेश्चन है वो दिया है कि नेम फील्ड है, query the name field for all American cities in cities in city table with population larger than one two जो भी है और कंट्री कोड। मतलब इन शॉर्ट ये जो सिटी टेबल है इसमें से आपको ऐसे रिकॉर्ड फैच करने जिसमें पॉपुलेशन इतनी हो, मतलब ग्रेटर इससे ज़्यादा हो, और जो कंट्री कोड है वो यूएसए होना चाहिए, ठीक है। तो सिंपल आप इसके अंदर इसको आप निकाल सकते हो। फिर इसके अंदर सिलेक्ट स्टार फ्रॉम टेबल का नाम क्या है यहाँ पे आप देख सकते हो सिटी है, तो सिटी लिखो। वेयर कंडीशन क्या है, यहाँ पे दो कंडीशन है, एक तो है जो पॉपुलेशन है वो इतनी होनी चाहिए, तो पॉपुलेशन जो जो फील्ड है वो आप देख सकते हो, ठीक है। तो आ, जो स्पेलिंग है स्पेलिंग मिस्टेक मत करना, अदरवाइज एरर आएगी। तो लार्जर देन, ठीक है, लार्जर बोला हुआ है तो मैं सिंपल यहाँ पे ग्रेटर देन यूज़ करता हूँ और यहाँ पे वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड। और उसके बाद और एक कंडीशन है, कंट्री कोड क्या होना चाहिए, तो यूएस है, तो कंट्री कोड आप देख सकते हैं यहाँ पे फील्ड है। फिर यहाँ पे हम लोग क्या दो दो कंडीशन है, ठीक है। तो सिंपल है हम लोग एंड यूज़ करेंगे और जो फील्ड है उसका नाम है country code equal to double quote. अभी डबल कोट यूज़ करना है क्योंकि वो स्ट्रिंग है, वेरकैर होगा जो भी होगा, आप देख सकते हो यहाँ पे वेरकैर करके मतलब आ, उसका डेटा टाइप है, तो मतलब वो स्ट्रिंग है, ठीक है। तो उसका आपको डबल कोट के अंदर लिखना होगा। तो सेमी कॉलन करके सिंपल आपको यहाँ पे रन कोड करना है।
तो वो सिंपल यहाँ पे चेक करेगा कि मतलब ये जो आपकी क्वेरी है वो सही है कि नहीं, तो यहाँ पे रॉन्ग आ रहा है। तो फ्रेंड आप देख सकते हो अभी वो यहाँ पे आ, बोल रहा है कि city is an undefined name, expected output ये होना चाहिए, मतलब खाली सिटी का नाम आना चाहिए ऐसा वो बोल रहा है, ठीक है। तो आप देख सकते हो क्वेरी द नेम फील्ड, मतलब हम लोग को यहाँ पे इन शॉर्ट स्टार नहीं लिखना है, यहाँ पे उसको खाली चाहिए नेम फील्ड। और इसको हम लोग करते हैं फिर से रन कोड और देखते हैं क्या आउटपुट आता है। अभी आप देख सकते हो फिर से यहाँ पे एरर आ रहा है, USA is not valid in the context where it is use. तो एक्चुअली ये जो HackeRank है इन्होंने जो भी यहाँ पे मतलब जो भी database यूज़ किया होगा, तो आप देख सकते हो यहाँ पे डी बी टू करके आ रहा है, लेकिन हम लोग यहाँ पे सिलेक्ट करते हैं mysql, फिर इसके अंदर लिखते हैं select name from city where, actually मैंने कॉपी पे कॉपी करके ही रखा था, तो इसको मैं कर देता हूँ पेस्ट। और अभी वो सेम टू सेम क्वेरी में हम लोग यहाँ पे एग्जीक्यूट करते हैं। एक्चुअली वो database का फ़र्क पड़ता है, ये जो डी बी टू है इसके अंदर वो डबल कोट अलाउ नहीं करता है, इसलिए वो एरर आ रही। तो हम लोगों ने यहाँ पे फिर से database चेंज किया और फिर हम लोग यहाँ पे रन कोड करते हैं तो वो एग्जीक्यूट होना चाहिए। तो आप देख सकते हो अभी सक्सेसफुली एग्जीक्यूट होगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो आप मतलब आपको इस तरीके से पहले से ही प्रैक्टिस करके रखना है, तो मतलब आपको फाइनल में जब भी इंटरव्यू हो उसके अंदर आपको प्रॉब्लम नहीं आना चाहिए, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोगों ने ये जो कॉलम है उसका मतलब हम लोगों ने मिस्टेक किया था, फिर यहाँ पे हम लोगों ने database रॉन्ग रखा था, ठीक है। तो मतलब आप डायरेक्टली इंटरव्यू के अंदर ऐसे आपको एरर आ जाएगी, एकदम सिंपल सा क्वेश्चन था लेकिन एरर आ रही थी, ठीक है। तो आप एकदम मतलब हड़बड़ा जाओगे, कंफ्यूज हो जाओगे, इसलिए आपको प्रैक्टिस प्रिपरेशन करना काफ़ी मतलब इम्पोर्टेंट है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारे database है, ओरेकल है, एम एस एस क्यू एल मतलब माइक्रोसॉफ्ट एस क्यू एल, ठीक है। तो हर एक database का थोड़ा बहुत ही सिंटेक्स चेंज होता है, ठीक है। तो ये रन होने के बाद, सक्सेसफुल होने के बाद आपको सिंपल सबमिट कोड कर देना है और वो फिर से वो टेस्ट के जो भी है चेक करेगा। तो कुछ इस तरीके से सक्सेस और वो सब आ रहा है। और यहाँ पे एक्चुअली जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उसका यहाँ पे लिंक आ जाता है, तो फिलहाल तो नहीं आ रहा है, तो हम लोग जाते हैं फिर से बैक। यहाँ पे आप देख सकते हो बेसिक सिलेक्ट करके है और इसके अंदर जो दूसरा क्वेश्चन है तो ये तो सॉल्व है, सॉल्व है, ठीक है। तो फिर से मैं आपको दिखा देता हूँ कि इसके अंदर क्या है। तो इसके अंदर कुछ इस तरीके से क्वेरी, ठीक है। तो मतलब यहाँ पे अभी सिंपल सिंपल है, तो आप जैसे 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 सॉल्व करोगे तो वो वैसे वैसे लेवल बढ़ता जाएगा। तो आप देख सकते हो यहाँ पे इजी इजी लिखा हुआ है, इजी इजी और उसके बाद ठीक है, तो तो ये सब सॉल्व होने के बाद आपको आप देख सकते हो यहाँ पे आपका पॉइंट वगैरह वो सब दिखाएगा, ठीक है। तो आपकी आपको इन शॉर्ट इसकी अच्छे से प्रैक्टिस कर लेना है। तो जो मतलब थोड़े एडवांस लेवल पे है, ठीक है, मतलब जो बड़ी बड़ी कंपनी में अप्लाई करने वाले हैं, तो मतलब समझो कि आपको तीन चार पाँच साल का एक्सपीरियंस है तो आपको काफ़ी कॉम्प्लेक्स क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो मतलब क्वेरी कैसे ऑप्टिमाइज़ करें, ये काफ़ी कॉमन क्वेश्चन रहेगा। तो मैंने जो MySQL का डॉक्यूमेंटेशन है उसके अंदर ये क्वेरी, ये जो डॉक्यूमेंट है वो मिला था मुझे। तो इसके अंदर कैसे आपको क्वेरी को ऑप्टिमाइज़ करना है, ठीक है। तो खास करके मतलब जैसे हम लोग इंसर्ट अपडेट डिलीट करते हैं तो उसमें ज़्यादा मतलब देखा जाए तो टाइम नहीं लगता है, लेकिन जो डेटा फैच करना होता है वो काफ़ी इम्पोर्टेंट होता है, ठीक है। तो मतलब लाखों डेटा हम लोग एक टाइम पे, एक ही टाइम पे हम लोग फैच करते हैं। मतलब जैसे समझो जैसे जो स्टॉक मार्केट का अगर आपने एप्लीकेशन देखा होगा, ज़ीरोधा है, ठीक है, ग्रो है, तो उसके अंदर एक ही यूज़र जो है एप्लीकेशन के अंदर बहुत सारे उसको स्टॉक दिखते हैं, उसका जो चार्ट है वो सब दिखता है। तो वैसे तो हज़ारों यूज़र है, लाखों यूज़र है जो मतलब वो डेटा फैच करते हैं, ठीक है। तो उस केस में मतलब ये सब जो क्वेरी है उसको ऑप्टिमाइज़ करने की काफ़ी ज़रूरत पड़ती। तो ये जो डॉक्यूमेंटेशन है वो आप पढ़ सकते हो, ठीक है। और फ्रेंड ये जो है हमारा database का आखिरी एपिसोड है, लेकिन इसके अंदर आपको और एक चीज़ की प्रैक्टिस करना है जो है डेट टाइम फंक्शन। तो आप सिंपल लिखोगे गूगल के अंदर MySQL date time function, तो इसके अंदर कुछ ज़्यादा कॉम्प्लेक्सिटी था नहीं, इसलिए मैंने मतलब अलग से इसके ऊपर एपिसोड नहीं बनाया। तो सिंपल जो भी जितने भी फंक्शन है उसके ऊपर आप जैसे ही क्लिक करोगे तो ये जो सिंपल आप इसको यहाँ से कॉपी करोगे और हम लोग जाते हैं वर्क बेंच के अंदर और इसके अंदर मैं न्यू कर देता हूँ यूज़ दुकान, दुकान और इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ मैं। फिर इसके अंदर हम लोग जैसे एग्जीक्यूट करते हैं तो कुछ इस तरीके से आपको आउटपुट मिलेगा, ठीक है। तो मतलब आप डेटा, हम लोग database में तो कुछ इस तरीके से डेट स्टोर करते हैं, लेकिन हम लोग को जब सिलेक्ट करेंगे तो कुछ इस तरीके से हम लोग को जो भी डे है, ठीक है, तो वो हम लोग को चाहिए, तो उस केस में आप ये फंक्शन यूज़ कर सकते हो। जैसे मैं अभी आपको दिखाता हूँ, select star from star from orders, इसको हम लोग करते हैं एग्जीक्यूट। तो आप देख सकते हो ऑर्डर डेट कुछ इस तरीके से आ रहा है। तो उसके बजाय हम लोग को क्या चाहिए, तो वो डे चाहिए, तो किस कौन से डे पे वो ऑर्डर हुआ है, तो उस केस में आप ये फंक्शन यूज़ कर सकते हो। और इसके अंदर सिंपल पास करो आपकी डेट वाली फील्ड और इसको हम लोग एग्जीक्यूट करते हैं तो आप देख सकते हो सारे के सारे ऑर्डर थर्सडे को आए, ठीक है। तो मतलब कुछ इस तरीके से हम लोग को एक्स्ट्रा डेटा चाहिए होता है, डेट में से कुछ एक्स्ट्रा फैच करना होता है, तो उस केस में आप कुछ इस तरीके से डेट फंक्शन जो है वो आप यूज़ कर सकते हो, ठीक है फ्रेंड्स। तो जो इतने भी फंक्शन है इसको आपको क्विकली देख लेना है, क्विकली क्विकली इसकी आपको प्रैक्टिस कर लेना है, ठीक है। तो ये आपको मतलब काफ़ी ज़्यादा काम आएगा। जनरली हम लोग रिपोर्ट वगैरह जब बनाते हैं, मतलब समझो पिछले मंथ में कितना सेल हुआ है, तो उस केस में आपको ये सारे फंक्शन काफ़ी ज़्यादा काम आ सकते हैं, ठीक है। तो अगर आपने मेरे पिछले एपिसोड नहीं देखे होंगे database के, तो वो सारे आपको देख लेना है और उसकी आपको अच्छे से प्रैक्टिस करना है। और अगर आपको स्टार्टिंग से programming सीखना है तो ये जो प्लेलिस्ट है इसके अंदर मैंने H T M L, C S S सारे मतलब one by one, one by one मैंने एक्सप्लेन किए। अगर आपको डायरेक्टली टेलवाइंड सी एस एस सीखना है तो उसका भी है, और programming तो आपको स्किप करना ही नहीं है। उसके बाद javascript, फिर database, फिर अभी आगे आएगा, मैं अभी आगे स्टार्ट करने वाला हूँ पाइथन और फिर database और फिर फ्रंट एंड, ठीक है। तो पाइथन के अंदर हम लोग एपीआई बनाएंगे जिसके अंदर मतलब डेटा हम लोग स्टोर करेंगे mysql के अंदर, फिर हम लोग डेटा फैच करेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से एकदम प्रॉपर मैंने सारे सीरीज़ यहाँ पे बना के रखा है, ठीक है। तो अगर आपको स्टार्टिंग से सीखना है तो आप सीख सकते हो, और आपके आजू बाजू जो भी फ्रेंड होगा जिसको भी स्टार्टिंग से सीखना है सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट, तो उन सभी के साथ आप ये मेरे सारे ट्यूटोरियल ज़रूर ज़रूर शेयर कर सकते हो, ठीक है फ्रेंड्स। तो फिलहाल के लिए इस एपिसोड में इतना ही। Thank you.